जह हिंद साथियों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सक्सेस वर्ल्ड MCQ चनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बिहार पुलिस कॉंस्टिबल की नई भरती के लिए जीके जीएस के 45 इंपॉर्टन कोसंस का प्रैक्टिस सेट को कवर करेंगे और आज आपका पन पहला प्रस्ण है भारतिय अंतरिक्ष कारेक्रम के जनक किसे माना जाता है और दोस्तों अगर आपको इन सेट में पहले से किसी भी प्रस्ण का आंसर पता है तो आप लोगों को लाइब चेट में अपना-पना आंसर करते जाना है तो देखिए पहले प्रस्ण का आंसर जोई बच्चे डॉक्टर विक्रम सारा भाई को दिये है आपका बिल्कुल सही जबाब है भारति अंतरिक्ष कारेक्रम के जनक कौन है तो डॉक्टर विक्रम सारा भाई दूसरा प्रस्ण है वासकोडिगामा किस देश का निवासी था और देखिए प्रत्यक इस्ट्वेंड को लाइब चेट में आंसर करना है वासकोडिगामा किस देश का निवासी था तो बिल्कुल सही जबाब दिये हैं पुर्त्यकाल के निवासी थे वासकोडिगामा और भारत आने वाला सबसे पहला पुर्त्यकाली वासकोडिगामा ही था जो कि 1498 एस्पी में भारत आया था गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था एकजाम के लिए काफी ज़्यादा मैतपुर्म प्रस्न है बिहार पुलिस में ये प्रस्न अब तक 2-3 वार रिपीट हो चुका है चलिए आंसर बताएंगे गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था तो बिल्कुल सही जबाब दिये हैं 563 इसापुर्म में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था बचपन का नाम पूछा आता है तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था सिधार था और ज्यान की प्राप्ति कहा हुई थी बोध गया में इन्होंने प्रथम उपदेश क कहा दिया था तुसरा वस्ती में सभी पॉइंट को ध्यान रखना है भारत का प्रथम मिसाइल कौन है चलिए चोथे प्रसनी के लिए फड़ापट से आंसर बताएंगे और भारत का मिसाइल में किसे कहा जाता है तो डॉक्टर एपी जे अब्दुल क्लाम को भारत का मिसाइ मिसाइल कौन है तो याद रखेगा ये प्रिथवी है डी आप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर है अकास मिसाइल मार करती है तो पांचवे प्रसन का आंसर है जमीन से हवा में अकास मिसाइल जो है ये जमीन से हवा में मार करती है छटा प्रसन है प्लासी का युद कब हुआ था एक्जाम के लिए important प्रस्ण है आंसर बताएंगे प्लासी का युद कब हुआ था तो दीकिए हमने आपको बताय था 23 जून 1757 को प्लासी का युद हुआ था तो ए ओप्सन जो ही बच्चे दिये हैं आपका बिल्कुल सही जबाब है और प्लासी आपको बताना है वर्तमान में किस राज में है बक्सर का युद कब हुआ था ये भी प्रस्ण एक्जाम के लिए important है चलिए answer किजिए बक्सर का युद कब हुआ था तो इस प्रस्ण का आंसर जो ही बच्चे 1764 को दिये हैं आपका बिल्कुल सही जबाब है 1757 में प्लासी का युद होता है और 1764 में बक्सर का युद होता है और दोस्तों इस क्लास के साथ साथ आपको रात 9 बजे की क्लास को भी जरूर देखना है क्योंकि उस क्लास में आज से द्रिष्टी IS बुक का मॉडल सेट स्टार्ट किया गया है जो कि आपके एक्जाम के लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टन्ट मॉडल सेट है तो टाइमिंग को जरूर ध्यान रखना है रात 9 बजे आगे देखिए मुस्लिम लिग की अस्थापना कब की गई बिल्कुल एक्जाम में पोछा जाने वला प्रस्ण है मुस्लिम लिग की अस्थापना कब की गई तो आठवे प्रस्ण का अंसर है B आप्शन 1906 में मुस्लिम लिग की अस्थापना होती है बांगला देश के ढाका में और 1905 में बंगाल का विवाजन होता है किसके काल में तो लौड करजन के सासन काल में बंगाल का विवाजन होता है भारतिय अंतरिक्ज अनुसंधान संगठन यानि इसरो इसका मुख्याले कहां पर इस्थित है चलिए नौ के लिए फड़ाफट से आंसर बताएंगे तो बिल्कुल सही जवाब दिये हैं इसरो का मुख्याले करनाटा की राजधानी बंगलुरू में है और बंगलुरू को सिलिकॉन सिटी के नाम से भी जाना जाता है और इसरो के वरतमान में अध्यक्ष कौन है तो एस सोमनाथ है इसको भी द्यान रखना है एस सोमनाथ इसरो के वरतमान में अध्यक्ष है हैदराबाद मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है कुलकता हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है कौन एक टैंक रोधी मिसाइल है तो देखे दसवे प्रस्ण का आंसर है A option नाग ये जो है एक टैंक रोधी मिसाइल है प्रथम विशुयुद कब से कब तक चला था ये प्रस्ण बिहार पुलिस में अल्रेडी पूछा हुआ प्रस्ण है प्रथम विशुयुद कब से कब तक तो देखें आपके एक्जाम में इस तरह से पूछा गया था कि प्रथम विश्यूद की शुरुवात कब हुई थी, तो शुरुवात होती है 1914 में और लाष्ट 18 में, तो सही आंसर है C आप्शन और दूइतिय विश्यूद 1949 से 1945, तो दोनों को ध्यान रखना है, अस्त्र मिसाइल कहां से कहां मार करती है, तो देखिए अस्त्र मिसाइल जो है, ये हवा से हवा में मार करती है, कहां तो हवा से हवा में भारत्य मिसाइल कारेकरम के जनक किसे कहा जाता है, तो देखिए इस प्रसन का सही जबाब बिल्कुल सही आंसर है, डॉक्तर एपीजे अब्दुल कलाम को और मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है आसयोग आंदोलन कब सुरू हुआ था तो देखे आसयोग आंदोलन की सुरूवात होती है 1922 में और समाप्त 1922 में आसयोग आंदोलन को वापस ले लिया जाता है किसके कारण तो चौरी चौरा कांड़ जो हुआ था 1922 में उसी के कारण महत्मा गांदी ने आसयोग आंदोलन को वापस ले लिया था 1917 में क्या हुआ था तो चमपारन सत्यागरा और ये महत्मा गांदी का भारत में पहला सत्यागरा था जान रखना है 1924 में महात्मा गांधी ने कॉंग्रेस के बेलगों अधिवेशन की अधिक्स्ता किया था ये भी दियान रखना है 15 नमबर में है आसयोग आंदोलन को गांधी जी ने कब वापस ले लिया चलिए 15 के लिए फड़ाफट से आंसर बताएंगे अभी हमने आपको बताया आसयोग आंदोलन की शुरुवात 1922 में और वापस लिया गया था 1922 में 1915 में क्या हुआ था तो महात्मा गांधी दक्षिन अफ्रिका से भारत लोटे थे अंतरिक्ष में पहुचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है तो देखे अंतरिक्ष में पहुचने वाला प्रथम व्यक्ति है यूरी गागरिन सक समवत कब सुरू किया गया तो देखे ये प्रसन ब्यार पुलिस में पूछा हुआ प्रसन है सक समवत कब सुरू किया गया तो इसका सही आंसर है 78 इस्वी में ध्यान रखना है important है पूछा आता है दागो और भूल जाओ के नाम से किस मिसाइल को जाना जाता है तो 18 प्रसंद का answer है D option नाग को जाना जाता है इस प्रसंद को आप सभी mark कर लेंगे exam के लिए काफी ज़्यादा important है exam में पूछ सकता है चीन की क्रांती कब हुई थी चले फटाफट से आंसर बताएंगे चीन की क्रांती कब हुई थी तो 19 प्रसंद का answer याद रखेगा 1911 में चीन की क्रांती हुई थी ज्यान रखना है 1905 में क्या हुआ था बंगाल का विभाजन हुआ था पिर्थवी मिसाइल का प्रथम परिक्षन कब हुआ तो 20 प्रसंद का answer क्या है C option 1988 में पिर्थवी मिसाइल का प्रथम परिक्षन हुआ अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन है तो देखे अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला का नाम है वेलेंटिना तेरिसकोबा तो ए उप्षन जो ही बच्चे दिये हैं आपका बिल्कुल सही answer है पानी पत का प्रथम युद कब लड़ा गया चलिए 22 के लिए फटाफट से answer बताएंगे तो देखे पानी पत का तीन युद होता है प्रथम युद 1526 में बाबर और इबराहिम लोदी के बीच दूसरा 1556 में होता है अकवर और हेमू के बीच तीसरा 1761 में होता है आप लोग कमेंट करके बताएंगे तीसरा युद किसके किसके बीच में हुआ था तो सही जबाब क्या है 1526 प्रथम भारती उपग्र आरे भट कब छोड़ा गया ये प्रस्न भी आपके बिहार पुलिस एक्जाम में पूछा गया प्रस्न है प्रथम भारती उपग्र जिसका नाम है आरे भट इसको कब छोड़ा गया तो याद रखेगा 1975 में छोड़ा गया था तो राइट आंसर 23 का D है चंदर्मा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन है तो देखे दोस्तों चंदर्मा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश है USA B आपका बिलकुल सही जबाब है फ्रांस की क्रांती कब होई थी वेरी वेरी इंपोर्टन प्रस्न है माग करके रखना बिलकुल एकजाम में पूछा जाने वाला प्रस्न है और दो से तीन बार पूछा भी गया है फ्रांस की क्रांती कब होई थी तो पचिसवे का आंसर जोई बच्चे 1789 को दिये हैं आपका बिल्कुल सही जबाब है आप लोग कमेंड करके बताएंगे रूसी क्रांती कब होती है देखते कितने बच्चे आंसर करते हैं 1757 में क्या हुआ था तो प्लासी का यूद 23 जून 1757 और 1764 को बक्सर का यूद 37 धवन अंतरिक्च के अंदर कहां पर इस्थित है चले 26 के लिए आंसर बताएंगे फटाफट से और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है फटाफट से आप सब भी सेशन को लाइक करें तो इसका सही जबाब है ऑप्शन D श्री हरी कोटा 37 धवन अंतरिक्च के अंदर है और श्री हरी कोटा कहां है तो आंद्र प्रदेश में है विक्रम सारा भाई अंतरिक्च के अंदर कहां अस्थापित है तो देखे 37 धवन अंतरिक्च के अंदर है श्री हरी कोटा में और विक्रम सारा भाई अंतरिक्च के अंदर जो है यह है तिरविंद्रम में सरवाधिक समय तक अंतरिक्च में रहने वाले महिला कौन है सरवाधिक समय तक अंतरिक्च में रहने वाली महिला है क्रिश्टीना कोज सी ओप्शन आपका बिल्कुल सही जबाब है रूस की क्रांती किस वर्स हुई थी अभी हमने आपसे यह प्रस्ण पूछा था जो कि एक्जाम के लिए इंपोर्टन्ट है फ्रांस की क्रांती और रूस की क्रांती तो रूसी क्रांती कब हुई थी याद रखना है 1917 में रूस की क्रांती होती है तीस नमबर में है अरजुन क्या है चलिए यहाँ पे चारो अप्शन है बताएंगे फटाफट से अरजुन क्या है तो देखे इस प्रस्न का सही जवाब है एक युद्धक टैंक है पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया तो दीके पानीपत का तीसरा यूद हुआ था 1761 में किसके किसके बीच में हुआ था तो मराठा और अफगान के बीच में लड़ा गया था पानीपत का तीसरा यूद तासकंद समझोता कब हुआ था दीके एक पूछा आता है सिमला समझोता जो की 1972 में हुआ था लेकिन यहां पे तासकंद समझोता आपको बताना है तो 32 का आंसर क्या होगा 1966 में 1966 में तासकंद समझोता होता है हिजरी समवत का प्रारंब कब हुआ तो देखें आपको सक्षमवत हिजरी समवत इन सभी को याद रखना है एकजाम में पूछा जाएगा तो हिजरी समवत का प्रारंब हुआ था 622 इस्पी में B ओप्षन सही जबाब है और सक्षमवत 78 इस्पी में दोनों को याद रखना है तेजस क्या है चलिए आंसर किजिए तेजस क्या है तो देखें तेजस जो है ये एक लड़ा को विमान का नाम है तो C ओप्षन आपका सही जबाब है पानी पत का दूतिय यूद कब लड़ा गया पानी पत का दूसरा यूद अकवर और हेमू के बीच में हुआ था और ये लड़ा गया 1556 में पर्थम अंतरिक्ष प्रियाटक कौन है तो पर्थम अंतरिक्ष प्रियाटक है डेनिश टीटो D ओप्षन आपका बिलकुल सही जबाब है तराइन का दूतिय यूद कब हुआ तो दीके तराइन का पहला यूद हुआ था 1191 में पिर्थिवी राज चवहन और मुहमद गोरी के बीच में और दूसरा यूद हुआ था 1192 में दूतिय विश्यूद कब से कब तक लड़ा गया तो पर्थम विश्यूद 1914-18 और दूसरा विश्यूद 1949-45 अंतरिक्ष में जाने वाला पर्थम भारतिय कौन है तो 49 का आंसर जोई बच्चे लाइब चेट में राकेश सर्मा को दिये हैं आपका बिल्कुल सही जबाब है राकेश सर्मा अंतरिक्ष में जाने वाला पर्थम भारतिय है चंद्रमा पर मानव को पहुचाने वाला पर्थम अंतरिक्ष यान कौन है तो आप लोगों ने इसके बारे में सुना होगा Apollo 11 है D option आपका सही आंसर है गांधी इर्विन समझोता कब हुआ था ये प्रस्न भी आपके एक्जाम में पूछा हुआ प्रस्न है गांधी इर्विन समझोता कब हुआ था तो याद रखेगा ये हुआ था 1931 में क्रिप्स मिशन भारत कब आया था और 1930 में क्या हुआ था तो सभी ने अबग्या आंदोलन ध्यान रखना है चले बताएंगे क्रिप्स मिशन भारत कब आया था तो इसका सही जबाब जोई बच्चे 1942 को दिये हैं आपका बिलकुल सही जबाब है और 1942 में ही भारत छोड़ो आंदोलन होता है जिसमें करो या मरो का नारा दिया गया था महत्मा गांदी जी के दुआरा विक्रम समवत कब प्रारम हुआ तो दिखे सक समवत प्रारम होता है अठत्तर और हिजरी समवत 622 इस्वी याँ पे विक्रम समवत बताना है तो तीनों को दियान रखना है एक एकजाम में पूच सकता है इसका सही जबाब है 58 इसा पूर्व याद रखना है 58 इसा पूर्व चंदरमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है तो इसका सही जबाब है नील आमिस्ट्रांग ये चन्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति है लाश्ट प्रस्न है भारतिय सुदूर समवेदी संस्थान कहां इस्थित है तो इस प्रस्न का सही जबाब है देहरा दून में इस्थित है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही सेशन पसंद आया हो तो सभी लोग सेशन को दिल से जरू लाइक करें